Hello everyone, मेरे पास फैज़ शेख 8874 जी का कमेंट आया था, मुझसे कहते हैं bro I have Activa 6G, When I press the clutch and start the engine, the noise comes from the backside. I don't know from where, and then the noise stops after some time. What's the issue? Please help me. देखिए, ये जो नॉइस आपको आ रही है ना, वो आपके क्लच पैनल के किसी एरिया से आ रही है, यानी कि क्लच कवर आपको ओपन करवाना पड़ेगा। एंड जब क्लच पूरा शू निकलेगा बाहर तो आपको पता चलेगा कि आपको साउंड बेसिकली कहाँ से आ रही है। अब जो क्लच का एरिया है वो काफ़ी सारे मेजर रीजंस हो सकते हैं, मतलब काफ़ी सारे ऐसे रीजंस हो सकते हैं जहाँ से आपको साउंड आ रही हो, मतलब कि कोई एक पर्टिकुलर रीज़न नहीं है कि कहाँ मतलब आपको वहाँ ही साउंड आ रही है। फॉर एग्जांपल आपके शैश टूल से आपको साउंड आ रही होगी, या फिर आपके कुशन स्प्रिंग से आ रही होगी, या फिर आपको इंड्यूस्ड ग्रूव्स से आ रही होगी, अंदर का जो रिंग है क्लच का वो रिलीज हो गया होगा उसकी वजह से आ रही होगी, कवर प्लेट से आ रही होगी आपको, ऐसी काफ़ी जगह होती है जैसे कि स्प्लिंजर से आ रही होगी आपको, हब स्प्लाइन से आ रही होगी आपको। तो आपके जो ये वाले गाड़ी का जो क्लच पैनल है, मैं आपको दिखा देता हूँ क्या कैसे करवाना है आपको जब आप मिस्त्री के पास जाएंगे अपनी गाड़ी को बनवाने के लिए। और क्या हुआ था कि आप अगर इस तरह का, जैसे कि क्या होता है कि जब मेरी गाड़ी का जो ये क्लच पैनल ओपन होता है, मैं, मैंने क्यों ओपन करवाया था, क्योंकि मेरे को अपनी गाड़ी में वाइब्रेशंस काफ़ी ज़्यादा फील होता है। अगर आपकी गाड़ी में जो अगर क्लच का कोई प्रॉब्लम है ना, तो आपको अपने पैरों में वाइब्रेशंस जरूर फील होंगे और आपकी गाड़ी ऐसा लगता है कि आपको गाड़ी जो है ड्रिफ्ट कर रही है, आपकी गाड़ी जो है ड्रिफ्ट मार रही है। तो ये बात जरूर ध्यान दीजिएगा कि अगर आपकी एक्टिवा सिक्स जी आपको वाइब्रेशंस बहुत ज़्यादा दे रही है तो ये समझ जाइएगा कि श्योर 101% आपका क्लच पैनल का ही काम है। आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, सिंपली ये वाला क्लच कवर को ओपन करवा लेना है। देखिए खुद से मत कीजिएगा, अगर आप करते भी होंगे तो खुद से मत कीजिएगा, क्लच कवर ओपन करवा लीजिएगा। ओपन करवाने के बाद एयर प्रेशर की हेल्प से पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल पूरी डस्ट वाइप आउट करवा लीजिएगा, पूरी डस्ट निकलवा दीजिएगा जितनी अंदर पूरी डस्ट भरी पड़ी होगी। उसके बाद आपको क्या करना है, क्लच का पूरा रैकेट निकलवा लेना, पूरा क्लच का शैशे निकलवा लेना है, मतलब जो पूरा डिस्क वगैरह आएगी ना आपके साथ में, उसको पूरा निकलवा लेना है। निकलवाने के बाद क्या करना है, आपको सारी चीज़ चेकआउट करनी है, कहाँ पर सैंडिंग करनी है, कहाँ पर क्या करना है, कौन सा पार्ट अपन को चेंज करना है। क्योंकि क्या होता है ना कि मैं मानता हूँ कि काफ़ी टाइम बाद हमें क्लच का काम करवाना होता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, कुछ चीज़ें ख़राब हो जाती, मैकेनिकल चीज़ें, वो चीज़ें ख़राब हो जाती, तो उसमें किसी का कोई दोष नुकसान नहीं होना चाहिए, मतलब वो प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। देख लीजिए अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है उस पार्ट को चेंज करवाइए, अगर सब कुछ ठीक है तो प्रॉपर सैंडिंग करवाइए, क्योंकि वो जानते कि सैंडिंग हमें कहाँ करनी है। प्रॉपर सैंडिंग यानी कि रेत मार पेपर से उसे घिसवाइए, ग्रीसिंग करवाइए, और जब आप ये क्लच पैनल को बंद करवाएंगे ना तो अंदर से जो किक में भी हल्की सी ग्रीस लगवा दीजिएगा और ऑयलिंग करवा दीजिएगा, और बाद में आप क्लच पैनल को फिट करवा दीजिए, जो क्लच का पूरा बक्सा निकाले तो इसको फिट करवा दीजिए। फिट करवाने के बाद आपकी गाड़ी गुड टू गो है, फिर आपको कोई भी इशू आपके क्लच पैनल के साइड से, क्लच पैनल के एरिया से आपको कोई भी इशू फेस नहीं होगा। तो ये थी, ये था आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन। आपको ये प्रॉब्लम बेसिकली फेस हो रही है, मतलब कि आप एक क्लच पैनल जो है आपको परेशान कर रहा है। Thank you so much.